नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जो आपके यूरिन संबंधित यानी कि पेशाब संबंधित हर परेशानी के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद है। अगर आपको बार बार यूरिन लगती है, एक बार में आप यूरिन पास करके आए और आपको लग रहा है कि अभी वापस से लगी हुई है, पूरी तरह से आपका ब्लैडर खाली नहीं हुआ, आप प्रोस्टेट पेशेंट हैं, बार बार यूरिनरी infection होता है आपको, आपको यूरिन पास करने में जलन होती है, दर्द रहता है, अगर ये सारी परेशानियाँ अगर आपको रहती हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी होम्योपैथिक का एक ऐसा ड्रॉप जो इन तमाम परेशानी पे बहुत ही अच्छा कारगर है और आपको आपकी इस परेशानी से लिए के लिए हमेशा के लिए छुटकारा दिला सकता है। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यूरिन संबंधित परेशानी होने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। अगर आपको यूरिन बार-बार लगती है या आपको एक बार में यूरिन पूरी तरह से आपको लगता है कि ब्लैडर खाली नहीं हुआ है, यूरिन में जलन होती है, यूरिन पास करने में दर्द रहता है, यूरिन में सेडिमेंट्स मिलते हैं, या फिर यूरिन ड्रॉप बाय ड्रॉप निकल रही है, आपको बहुत एक्सर्शन देना पड़ रहा है, फ्लो डिस्टर्ब है, तो उसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। हो सकता है आपको यूरिनरी infection हुआ हो, हो सकता है आपको स्टोन बनी हो जिसके वजह से आपका जो यूरेथ्रल कैनाल है वो ब्लॉक्ड हो और इससे आपको यूरिन आने में परेशानी लग रही है, या तो ड्रॉप बाय ड्रॉप आ रहा है या दर्द हो रहा है, जलन हो रही है, या फिर आपके ब्लैडर में सूजन हो जिसे सिस्टाइटिस बोलते हैं, या फिर आप प्रोस्टेट पेशेंट हैं। अगर आप ओल्ड एज ग्रुप में आते हैं, लाइक एल्डरली एज ग्रुप में आते हैं, तो हो सकता है कि आपके प्रोस्टेट में इनलार्जमेंट हो और प्रोस्टेट इनलार्जमेंट की वजह से दोनों जो ग्लैंड्स होती हैं प्रोस्टेट की वो आपकी नली को कंप्रेस करने लगती हैं और इस तरह के भी लक्षण आपको देखने को मिल सकते हैं। तो ये कुछ ऐसे क्राइटेरियाज हैं और बहुत सारा, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये सभी में मिले। आपको सिम्टम्स के बेसिस पे पहचानना होगा कि आपको क्या परेशानी है। अगर आप ओल्ड एज ग्रुप में आते हैं तो एक बार अपना प्रोस्टेट चेकअप कराएं। हो सकता है प्रोस्टेट के बढ़ने की वजह से आपको ये सिम्टम्स डेवलप हो रहे हैं, या आप बहुत आ, ऐसे एज ग्रुप में हैं, यंग हैं, या फिर लाइक बात यूरिन बहुत देर तक होल्ड करके रखते हैं, महिला हैं जिनको फ्रीक्वेंट यूरिनरी infection हो रहा है तो जिसके वजह से उनके ब्लैडर में सूजन आ गई है। बहुत सारे कारण हैं। तो सिम्टम्स के बेसिस पे आप समझ सकते हैं कि इनमें से किन परेशानी, किस डिजीज़ की वजह से आपको ये परेशानी देखने को मिल रही है। लेकिन जो दवा मैं बता रही हूँ दोस्तों, वो सभी इन सभी परेशानी पे, चाहे आपको यूरिन में infection हो, यूरिन पास सही से नहीं हो रही हो, प्रोस्टेट का इशू हो, सिस्टाइटिस का इशू हो, ये सभी पे बहुत अच्छी काम करेगी। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं उस होम्योपैथिक ड्रॉप के बारे में जो इन सारी परेशानियों पे बहुत ही अच्छा काम करती है। दोस्तों, आपको लेनी है sabal pentarkan, श्वाबे ब्रांड की आती है जिसे डब्ल्यू एस आई ब्रांड भी बोलते हैं। ये एक ब्रांड है जिसकी sabal pentarkan एक ड्रॉप है जिसमें मल्टीपल मेडिसिन पड़ी हुई हैं। इसमें आपको सबाल सेरुलाटा है, इचनेशिया है, कैंथेरिस है, मर्कबिन आयोड है। ये ऐसी कुछ इंपॉर्टेंट मेडिसिन हैं जो आपके यूरिनरी एरियाज़ पे बहुत अच्छी काम करती हैं। और अगर जो मैंने लक्षण बताए हैं, अगर इनमें से कोई भी लक्षण आपको आ रहा है, चाहे आप पुरुष हैं या महिला हैं, महिलाओं में भी क्योंकि जो यूरिनरी infection होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। सिस्टाइटिस मैंने देखा है महिलाओं में, जिसे बोलते हैं जो आपका यूरिन की थैली है उसमें सूजन आ जाना, तो आपको ऐसा लक्षण आता है कि आप यूरिन पास करके आए और थोड़ी देर बाद वापस से लग गई या एक बार में थैली पूरी से खाली नहीं हुई है। ये महिलाओं में भी मैंने देखा है बहुत ज़्यादा कॉमन मिलता है। तो अगर आप पुरुष हैं या महिला हैं, इनमें से जो भी लक्षण आपको अपने से मैच खाते से लग रहे हैं, आप इस दवा का सेवन कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी और इफेक्टिव मेडिसिन है। बात कर लेते हैं इसको लेना कैसे है। आपको सिंपल sabal pentarkan किसी भी होम्योपैथिक शॉप से परचेज़ करके लाना है। कोशिश कोशिश क्या, आपको कंफर्म ये देखना है कि दवा सील पैक्ड हो, सील पैक्ड मेडिसिन को ही परचेज़ करके लाएं, खुली दवा को लेके बिल्कुल मत आइए, उस क्योंकि वो पेटेंट मेडिसिन में आती है तो आपको यूजुअली सील्ड ही मिलती है, लेकिन अगर इस खुली दिख रही है तो आप उसका परचेज़ बिल्कुल ना करें। आप उसको लेकर आएँ और आप उसकी भी, अगर आपको एक्यूट कंडीशन में है, एक्यूट का मतलब अगर आपको बहुत ज़्यादा सीवियर परेशानी में और थोड़े अंत समय में ही ये परेशानी शुरू हुई है, तो आप इसकी 20 बूंद दिन में 4 से 5 बार एक चौथाई कप पानी में डाल के ले सकते हैं। अगर यूरिन में आपको जलन बहुत ज़्यादा है, दर्द हो रहा है, यूरिन बार बार लग रही है, उस केस में, या फिर आप इस परेशानी से बहुत लंबे समय से ग्रसित हैं, आप प्रोस्टेट पेशेंट हैं, आपको क्रॉनिक यूरिनरी infection होने के चांसेस रहे हैं कि आप बार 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 आपको यूरिन infection रहता है या सिस्टाइटिस आपको बहुत लंबे समय से रहा है, तो आप इस इस दवा को 20 बूंद एक चौथाई कप पानी में डाल के दिन में 3 बार लेंगे। कम से कम 2 से 3 महीने इसका सेवन करें, आपकी इन सभी परेशानियों को वो ठीक कर देगी। एक्यूट कंडीशन में, जिसमें मैंने बोला कि आपको अभी कुछ ही समय से ये परेशानी शुरू हुई है, तो जब तक आपकी परेशानी पूरी तरह रिजॉल्व ना हो जाए आप इसको ले सकते हैं। लेकिन जब आपकी कंडीशन बेटर हो जाए, जैसे आपको मैंने बोला कि जब बहुत सीवियर कंडीशन है उस समय आप 4 से 5 बार ले सकते हैं, लेकिन जब आप बेहतर महसूस करने लगें, सिचुएशन अंडर कंट्रोल लगे, तो आप भी इसको 3 बार शिफ्ट करके तब तक लें जब तक आपकी परेशानी पूरी तरह से समाप्त ना हो जाए, ठीक ना हो जाए। इसको आप अगर आप अच्छे से नियमित रूप से यूज़ करेंगे तो ये प्रोस्टेट पेशेंट्स के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल रही है, सिस्टाइटिस पेशेंट के लिए भी बहुत अच्छी रही। तो ये सारी जितनी क्रॉनिक बीमारियां हैं उन पे भी और एक्यूट बीमारियां दोनों पे भी बहुत अच्छी काम करती है। बात कर लेते हैं अब इसकी प्राइसिंग की। इसकी जो एमआरपी है मात्र एक सौ सत्तर रुपये है, तीस एम एल की फाइल में आती है दोस्तों। और अगर आप ऑनलाइन कहीं पे भी ले रहे हैं तो शायद उससे सस्ती पड़ सकती है, एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस, पचास जो भी हो, बट इतनी बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। मैक्सिमम मेरे यूरिनरी रिलेटेड जितने भी यूरिन infection रिलेटेड पेशेंट्स हैं उनको मैं रिकमेंड करती ही हूँ, साथ में प्रोस्टेट पेशेंट्स को भी रिकमेंड करती हूँ और उनको बहुत अच्छा रिजल्ट भी देखने को मिलता है। तो अगर आप भी सफ़रर हैं तो प्लीज़ इसका यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत ही सेफ़ मेडिसिन है। अगर आप बच्चों को दे रहे हैं जो 10 साल से ऊपर के, बहुत छोटे बच्चों को इसको मत दें, 10 साल से ऊपर के बच्चों को आप दे सकते हैं तो उनको आप 10 बूंद दें 20 बूंद की जगह पे। अदरवाइज़ दस साल से अट्ठारह साल के बच्चों के अंदर के वो आप दस बूंद से पंद्रह बूंद तक दे सकते हैं एज ग्रुप के अकॉर्डिंग। अट्ठारह के बाद वाले बीस बूंद आराम से ले सकते हैं। तो आप इसका सेवन करके अपनी इस परेशानी को हमेशा के लिए ठीक कर लें। इसके साथ साथ कुछ चीज़ों का विशेष ध्यान रखें। अगर आपको फ्रीक्वेंट यूरिनरी infection होने के टेंडेंसी रही है तो अपने पानी का सेवन बढ़ाएं। अपने शरीर में पानी कम से कम दो से ढाई लीटर महिलाएं और तीन से साढ़े तीन लीटर तक पुरुष ज़रूर कंज्यूम करें, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा रीज़न होता है आपके यूरिनरी infection के लिए। दूसरी चीज़, यूरिन को बहुत लंबे समय तक नहीं रोकें, क्योंकि यूरिन रुकने से क्या होता है, आपके जो ब्लैडर है उसमें बैक्टीरियल ग्रोथ बहुत तेज़ी से होता है और उसके वजह से भी आपको जो infection है वो बहुत तेज़ी से आपके यूरेथ्रल कैनाल से अपर साइड भी इवन जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं, अपर यूरिनरी ट्रैक्ट के पास। तो आप यूरिन को रोकें नहीं, यूरिन और पानी अच्छे से पिएं। जो फीमेल हैं वो अपने जेनाइटल क्लीनिंग बहुत अच्छी से रखें, क्योंकि वो बहुत प्रोन होती हैं, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं यूरिनरी infection के लिए कंपैरिजन टू मेल। तो इन सारी चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपको ये परेशानियाँ होने ही नहीं पाएंगी। पुरुषों में जो प्रोस्टेट इशू है वो एज की वजह से होता है, तो उसके लिए मैं बस आपको यही बताऊंगी कि प्रिवेंशन रखें। अगर आपको थोड़ा से भी सिम्टम आने शुरू हुए हैं, आप इन सभी दवाओं का अगर सेवन करेंगे तो आपको परेशानी आगे बढ़ने ही नहीं पाएगी। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ भी ज़रूर साझा करें, क्योंकि बहुत सारे लोगों में इस आजकल ये परेशानी देखने को मिल रही है और वो भी इस दवा से बेनिफिशियली हो सकते हैं। तो और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर ले दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.